अनन्त चतुर्दशी ब्रत दोहजारतेईस में कितनी तारीकों किया जाएगा पूजा का सुबमहरत क्या है और पूजा विधी संपूर्ण नियमिट्यदी की जानकरी आप सभी को इस वीडियो में प्राप्त होगी देर ना करते हुए आरंब करते हैं अनन्त चतुर्दशी ब्रत गड़ेश विसर्जन के दिन के रूप में भी जाना जाता है इस दिन स्रीहरी विष्णु के अनन्त स्वरूप का पूजन का विधान सास्त्रों में कहा गया है साथ ही मौली की 14 गांठ लगा हुआ एक अनन्त सूत्र भी इस दिन पहना जाता है जो है पूजा आराधना से उनके सब कस्ट दूर हो गए थे इस दिन गड़े स्विसर्जन भी आप सभी अगर गड़े जी महराज घर पर विराजमान किये हैं तो आवश्यक रूप से करें 2023 में कैसे आपको पूजा करनी है यह जरूर से जान लीजे सबसे पहले सेसनाग स्वरूप के साथ आप सभी को स्रीहरी विष्ण की प्रतीमा फोटू विराजमान कर लेनी होगी सेसनाग की पूजा का इस दिन विधान है साथ ही उनके साथ गड़पती महराज भी छोटे से 14 धागों का 14 गाठों का एक धागा भी साथ में विराजमान करें आप सभी पीले वस्त्र धारन करकर स्वाप सच्छ हो जाएं विधिविधान से आप सभी स्रीहरी विष्ण के अनंत स्वरूप का पूजन करें उन्हें धूब दीब नैवेद्य इत्यादी जो है चड़ाए साथ ही जो आपने रक्षा सूत्र अनंत सूत्र बनाया है उस पर भी रोली चंदन मोली त्यादी समर्पित करें और भोग के स्वरूप में आपके पास जो भी है सच्छे भाव सच्छे मन से समर्पित करें आवशकर उसमें उरूप से उसमें तुलसी पत्र भी समर्पित करे ओम नमो भगवते वासुदेवाय महामंत्र का जाप करें, अखंड दीप लगाएं, विदिविधान से पूजा करें और अनन्त चतुर्दस की ब्रत की कथा का स्रवन करें। कई भक्तजन सिर्फ फलाहार करकर ब्रत खोलते हैं, कई भक्तजन सेंधा नमक युक्त जो की ब्रत में लिया जा सकता है, उससे अपने ब्रत को खोलते हैं। कुछ भेक्ती मीठा खाकर ब्रत खोलते हैं, कुछ सिर्फ फलाहार इत्यदी ही करते हैं, यह दिन स्रीहरी विश्णु पूजा और गडपती जी के विसर्जन के लिए खूब धुमधाम से पूरे भारत वर्ष में बनाया जाता है, इस वर्ष 2023 में कब मनाया जाएगा जरूर से जान लिजे, सबसे पहले आप सभी को अवश्यक रूप से अरंत चतुरदशी 2030 में 28 सितंबर दिन गुरुवार के दिन मनाना पंचांग में पूर्ण रूप से वर्णित किया गया है, इस दिन बहुत सारे सुप सायोग हो रहे हैं, गुरुवार का दिन स्रीहरी विश्नु को समर्पित है, और दुरलब सायोगों के साथ बहुत पावन दिन 28 सितंबर का हो रहा है, आप सभी ब्रत करते हैं, तो इसी दिन ब्रत करें, चतूर्थी तीथी कब से प्रारंब हो जा रही है, यह भी जरूर से जान लिजे, 27 सितंबर 2023 राद 10 बचकर 20 मिनट से, चतूर्थी तीथी आरंब हो जाएगी, साथी चतूर्थी तीथी समाप्त होगी, 28 सितंबर 2030 को साम को 6 बचकर 50 मिनट के आसपास, इसक्रीन पर भी सभी चीजे लिखी हुई है, साथी पूजा का सुब महरत भी जरूर से जान लिजे, अनंत चतूर्थी के दिन सुबह 6 बचकर 12 मिनट से, आप सभी को पूजा का सुब महरत प्राप्त हो रहा है, और साम को 6 बचकर 51 मिनट के आसपास तक आप सभी को पूरे दिन, अनंत पूजा इत्यदी भी आप पूरे दिन कर सकते हैं किसी तरह की कोई बाधा का जो है इसमें समाधान नहीं है तो आप सभी इन चीजों को ध्यान में रखते हुए अनंत चतुर्दशी का ब्रत करें स्रीहरी विश्णु तुलसी माता का पूजन करें गुर्वार का दिन है तो के व्रक्ष का पूजन करें बहुत सुब मायना जाएगा दीप दान करें इस दिन आवश्चक रूप से गड़पती महराज के निवरित अनंत चतुर्दशी के निवरित एक समय का भोजन दान के लिए निकालें दीप दानी तैदी करें काफी सुब फलो की प्राप्ती होती है सुब फलो की प्राप्ती पूरे साल भर प्राप्त होती है इस दिन किये गए तो आप सभी को इस दिन आवश्चक रूप से कुछ न कुछ विसेस करना है वीडियो उचीत उपयोगी रहा हो तो लाइक करें शेयर करें सस्क्राइब करें जैस्री हरी विष्णू